नमस्कार, NEERJA'S KITCHEN में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, आज हम बनाएंगे लाल मिर्च का अचार। तो आज हम इनको भर के पूरा वैसा वाला अचार नहीं बनाएंगे, आज थोड़ी सी एक ट्रिक अपनाएंगे और इनको हम ऐसे बनाएंगे कि ये बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाएगा। तो हमने क्या करा था, ये मिर्च को दो तीन दिन पहले ख़रीद लिया था और इनको थोड़ा सा धूप दिखा लिया है, तो ये थोड़ी सॉफ्ट हो गई हैं और नरम पड़ गई हैं, जिससे कि इनकी जो बीज है वो आराम से निकल जाएगा। अब हम मसाले देख लेते हैं हमें क्या-क्या चाहिए हैं। हमने लिया है ये हंड्रेड ग्राम rai ki dal। ये किराने की दुकान में आराम से मिल जाती है, आप अचार वाली राई बोलिए, कोई भी दुकान वाला आपको दे देगा। ये हमने फाइव tablespoon के करीब mango powder लिया है, जिसको हम अमचूर भी कहते हैं। ये हम घर में भी बना हुआ ले सकते हैं या मार्केट का ले लें। थ्री tablespoon हमने मोटी वाली सौंफ ली है, हंड्रेड ग्राम हमने नमक लिया है, टू tablespoon हमने haldi पाउडर लिया है, टू tablespoon के करीब हमने लिया है जीरा और हाफ टी स्पून हमने लिया है kalonji, एक टी टी एस पी हमने लिया है mathi dana और वन टी एस पी हमने लिया है हींग, पिसी हुई हींग ली है, वन टी टी एस पी ली है। वन टी एस पी हमने लिया है मिर्ची का लाल पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर है। और हमने थ्री tablespoon के करीब लिया है ये नींबू का रस। और हमने अभी थोड़ा सा तेल लिया है, सिर्फ हंड्रेड एम एल तेल लिया है, सरसों का तेल लिया है। तो चलिए सबसे पहले हम ड्राई रोस्टिंग करने का काम पहले कर लेते हैं। तो राई को रोस्ट करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यदि राई कच्ची रह गई तो आपका अचार कड़वा हो सकता है। कई बार समझ में नहीं आता है कि हमारा अचार कड़वा क्यों हो गया, बहुत लोग बोलते हैं। तो कच्ची राई का जब हम यूज़ करते हैं तो अचार हमारा कड़वा हो जाता है। तो इसको हल्का सा रोस्ट करना है, बहुत तेज़ आंच पे नहीं करना है, धीमी आंच में हल्का सा रोस्ट करना है, कलर चेंज नहीं करना है और ना ही जलाना है, बस हल्का सा इसको गरम करना है। उसके बाद हम mathi dana, jeera और सौंफ, सौंफ को भी हम रोस्ट कर लेंगे। इन सबको मिला के हम इनको भी हमको इनका कलर चेंज नहीं करना है, बस हल्की सी सुगंध आने लगे, आपको समझ में आ जाए कि ये सब चीज़ें भुन गई हैं, अच्छी सी एक खुशबू आने लगेगी, बस इनको भी एक प्लेट में हम अलग निकाल लेंगे।
एक प्लेट में इनको निकाल लीजिए और ठंडा होने के लिए रख देना है। जब ये ठंडे हो जाएंगे तो इनको हम मिक्सी में पीस लेंगे। ये हमने मिर्ची के सारे बीज निकाल लिए हैं। बहुत आसानी से बीज निकल गए हैं मिर्ची के और हमारी मिर्ची हो गई है बिल्कुल खाली। अब हम जो हमने ड्राई रोस्ट किया था मसाला उसको पीस लेंगे। राई को नहीं पीसना है, सिर्फ हमने जो मेथी, जीरा और सौंफ को भूना था उसको हमने पीस लिया है। ये देखिए दरदरा सा हमने पीसा है, बहुत बारीक मसाला नहीं पीसा है। अब हमारी कढ़ाई जो गरम थी उसमें हमने ये kalonji के जो बीज थे उनको डाल दिया है ताकि ये थोड़े से गरम हो जाएं। गैस चालू नहीं थी, गैस बंद थी। अब हमने तेल को एक कढ़ाई में गरम होने के लिए रख दिया है। जब तेल में से धुआं निकलने लगा है तो तेल को हम बंद कर देंगे। ये देखिए धुआं बहुत अच्छे से निकल रहा है। गैस को हम बंद कर देंगे और इसमें हम अपने मसाले डालेंगे। अब सबसे पहले हींग डालिए, उसके बाद जो हमने राई करी है और haldi है, मिर्ची है, जो हमने ड्राई रोस्ट करा मसाला है, सारी चीज़ों को अच्छे से इसमें डाल देना है और मिक्स कर देना है। राई को हमने पहले जल्दी से तेल में मिक्स कर दिया है क्योंकि राई का भुनना ज़रूरी है, बाकी चीज़ें तो रोस्ट हो चुकी हैं और राई का कच्चा होना बहुत अच्छा स्वाद नहीं देता है, तो इसलिए इसको सबसे पहले हमने मिक्स कर दिया है। इसके बाद हम बाकी के मसाले इसमें डाल देंगे। चूँकि तेल गरम था तो जल्दी से राई को उसमें मिक्स कर दिया है ताकि राई अच्छे से भुन जाए उसमें। अब हम aamchoor powder जो हमने ड्राई रोस्ट किया था मसाला जो हमने पीसा है उसको भी मिला दिया, नमक मिला दिया। अब नमक डालने के बाद में आप इसको टेस्ट कर लीजिएगा। अगर आपको लगता है नमक और अमचूर का स्वाद आपको कम लगता है तो आप मसाला तैयार होने के बाद इसको टेस्ट भी कर लेना। अगर आपको कम लगता है तो थोड़ा सा आप और डाल लेना। ये हमने मिर्ची के सारे बीज इसमें डाल दिए हैं। अगर थोड़े से डाले हैं, सारे तो नहीं डाले हैं। अगर टेस्ट नहीं है इसका पसंद तो इनको मत डालिए, चलेगा। थोड़ा सा हमने lemon juice डाल दिया है। 3 tablespoon हमने lemon juice लिया था, उसको भी हमने मिक्स कर दिया है। अब मसाला हमको ज़्यादा गीला नहीं करना है, थोड़ा सा दरदरा ही मसाला हमको रखना है इस तरह से, ताकि हम जब ठंडा हो जाएगा ये तो हम इसको मिर्चियों में भर लेंगे। अब मिर्ची देखिए हमने किस तरह से कट करी है। मिर्ची को हाफ किया, उनके बीज निकाल लिए और ऊपर से भी हमने उसमें एक कट दे दिया है जिसमें कि मसाला हमसे आराम से इसमें भरते बन जाए।
क्योंकि बड़ी वाली मिर्च जब हम बनाते हैं तो वो बहुत बड़ी हो जाती है और फिर काटते उसको बनता नहीं है, देते समय वेस्ट बहुत होती है। तो इस तरह से हमने छोटे-छोटे टुकड़े करे हैं मिर्च के और मसाला इस तरह से उसमें अच्छे से पैक कर दिया है और अच्छे से उसको दबा देना है ताकि मसाला उसके बीच में अच्छे से दब जाए। और मिर्च में नमी रहती है थोड़ी तो ये, और हमारे मसाले में नमक है तो मिर्च और इनका जब रिएक्शन होएगा, मिर्च नमक के कारण पानी छोड़ेगी तो मसाला अपने आप उसके अंदर सेट हो जाएगा। इन सबको भरने के बाद में हम इसको दो तीन दिन के लिए बरनी में भर के धूप में उस बरनी को रख देंगे ताकि मिर्च का जो भी पानी निकलना हो वो अच्छे से निकल जाए और मसाला हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। सारी मिर्च हमने भर ली है। अब इनको हम एक बॉटल में अच्छे से जमा लेंगे। थोड़ा सा दबा दबा के ही जमाइएगा जिसमें कि मिर्च सेट रही आए और इनका मसाला ना निकले। अच्छे से एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक, बड़े आराम से इनको जमा दीजिए धीरे धीरे करके। अभी हमको इनमें तेल बिल्कुल भी नहीं डालना है। तेल हम डालेंगे दो तीन दिन के बाद। अभी सिर्फ हम मिर्च को हमने मसाला भरा है और मिर्च को इस तरह से बॉटल में जमा के दो तीन दिन के लिए हम इस बॉटल को धूप में रख देंगे। अच्छे से पैक कर लीजिए पूरी, पूरा मसाला इसमें हमने तैयार किया था जो आ गया है, पूरा पूरा आया है और सारी मिर्च भर गई थी उस मसाले में। अब हमने इसको अच्छे से दबा के बॉटल में सब मिर्चियों को रख दिया है। ढक्कन लगाकर इसको हम रख देंगे धूप में। दो तीन दिन बाद हम जब ये बॉटल को देखेंगे तो आप देखिएगा कि सारी मिर्चें नीचे बैठ जाती हैं, काफ़ी इनमें परिवर्तन आ जाता है और मिर्च बहुत नीचे बैठ गई हैं। ये देखिए इतने नीचे मिर्च आ गई हैं, ये देखिए, और कलर भी इनका चेंज हो गया है। मिर्च काफ़ी गल गई हैं। हमने जो वो पानी जो हमने धूप में रखा था उससे मिर्च काफ़ी गल गई हैं। अब हम एक कढ़ाई में तेल को गरम करेंगे। तीन दिन के बाद में हम इसमें तेल डालेंगे तो हमको तेल गरम करना है और अच्छे से पूरा ठंडा कर लेना है। तेल हमारा पूरी तरह से ठंडा हो गया है। अब हम इस तेल को इस बरनी में, जो हमने मिर्ची तैयार करके रखी थी इस बरनी में, उसमें हम तेल को डाल देंगे। देखिए जब हमने बनाया था तो पूरी बरनी भरी हुई थी, मगर धूप में रखने के बाद ये आधी हो गई हैं। तो मसाला और मिर्च सेट हो गई हैं, मिर्च हमारी काफ़ी गल गई हैं, तो उनका वॉल्यूम भी कम हो गया है। अब सारा तेल हम इसमें डाल देंगे। करीब हंड्रेड ग्राम के करीब हमने तेल इसमें डाल दिया है।
मिर्ची के ऊपर तक तेल आ गया है। अब इसको ढक्कन लगा के हम, अब हमको धूप में रखने की ज़रूरत नहीं है, बस इसको आपको जहाँ रखना हो आराम से इसको रख दीजिए और तुरंत ही इस अचार को आप इंजॉय भी कर सकते हैं। अब ये अचार बिल्कुल खाने लायक है और खाने में बहुत टेस्टी लगेगा। ये देखिए कितना सुंदर हमारा अचार है। ऊपर की मिर्च का भर कलर थोड़ा सा येलो हो जाता है, बाकी नीचे की मिर्च हमारी एकदम लाल रहती हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले बार फिर किसी नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए बाय।